Hello friends, welcome to my channel. आप सभी का shreya design में बहुत स्वागत है। गाइस, आज हम बनाएंगे कान्हा जी के लिए बहुत ही ब्यूटीफुल सी पोशाक जो कि आप देख रहे हैं, और मैं आपको इसकी पगड़ी बनाना भी बताऊंगी। और बहुत आसान तरीके से हम ये dress होली के लिए कान्हा जी के लिए बना रहे हैं। तो गाइस, आप इस तरीके की dress बहुत ही कम खर्च में कान्हा जी के लिए अपने घर पर ही बना सकते हैं। तो देखिए, मैंने फैब्रिक यहाँ पर कट कर लिया है। सबसे पहले आपको ले लेनी है पेस्टिंग इस तरीके की और आपको उसको कट कर लेना है। ये इसकी लंबाई और चौड़ाई बिल्कुल सेम है, नाइन इंच इसकी लंबाई है और नाइन इंच इसकी चौड़ाई है। सबसे पहले हम इस तरीके से पेस्टिंग कट कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से मैंने कट कर लिया। अब इसको हमें इस तरीके से फोल्ड करना है। ये देखिए, बिल्कुल अच्छे से हाथ से प्रेस करेंगे एकदम अच्छे से, और एक बार और फोल्ड करेंगे। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद में अब हम इसे निशान लगाएंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर हमें निशान लगाना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर इंच टेप रखेंगे साढ़े चार इंच पर। तो इस तरीके से निशान लगा लेंगे। अब इसको गोलाई देते हुए हमें साढ़े चार इंच पर ही इस तरीके से निशान लगाना है। तो ये देखिए गाइस, इस तरीके से हम पहले निशान लगा लेंगे अपने बराबर से। हमें अच्छे से निशान लगाना है, जिस तरीके से मैं लगा रही हूँ आपको सेम इसी तरीके से ड्राई मीटर कट करना है। ये dress हम बना रहे हैं तीन चार पाँच नंबर के कान्हा जी के लिए। अगर आप उससे बड़े के लिए बना रहे हैं तो गाइस, जैसे कि आप छः नंबर के कान्हा जी के लिए बना रहे हैं तो आप टेन इंच या इलेवन इंच ड्राई मीटर इस तरीके से कट करें। तो अब हम आधा इंच के लगभग इस तरीके से कमर कट करेंगे। ये देखिए, हमने इस तरीके से निशान लगाया है। एक इंच की कमर काफ़ी बड़ी हो जाएगी, इसलिए आपको ध्यान रखना है एक इंच पर नहीं कट करना है। आधा इंच से एक आध पॉइंट ज़्यादा चल सकता है, पर इससे ज़्यादा नहीं। और सिंपल इस तरीके से अब हम कर देंगे इसकी कटिंग। तो है ना कितना आसान है गाइस, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखें, लास्ट तक देखें, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। इस तरीके से कर दी हमने इसकी कटिंग। तो ये हमारा ड्राई मीटर कट हो गया है। मैं आपको इसकी लंबाई दिखा देती हूँ। ये देखिए, नाइन इंच नाइन इंच, जहाँ से भी आप इसे नापोगे बिल्कुल बराबर से आएगा ये। तो इसलिए अब क्या करेंगे हम, मैंने यहाँ पर प्लेन वाइट फैब्रिक लिया है, इसको हम आगे पीछे लगाएंगे। ऐसा नहीं है कि जैसे रेडीमेड dress आती है एक तरफ आता है एक तरफ नहीं, तो हमें ऐसा नहीं करना है। सिंपल मैंने पहले पेस्टिंग को इस तरीके से चिकनी साइड रखनी है हमें फैब्रिक की तरफ, और इसको इस तरीके से चिपका लिया। ये देखिए कितनी आसानी से ये चिपक गया है। अब क्या करेंगे, एक फैब्रिक नीचे रखेंगे अपना। पहले यहाँ से लंबाई नाप लेते हैं। यहाँ साढ़े तीन इंच का ड्राई मीटर है, तो पहले हम कर लेते हैं यहाँ पर नेट की कटिंग। तो मैंने यहाँ पर नेट को इस तरीके से फोल्ड करके रख लिया है। ये देखिए, सेट करके एकदम अच्छे से फोल्ड करके रखा है। तो साढ़े तीन इंच थी, तो हम यहाँ पर एक इंच ज़्यादा लेंगे। तो मैं यहाँ पर चार या साढ़े चार आपको यहाँ पर कटिंग करनी है। जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा वो बाद में कट हो जाएगा। तो इस तरीके से पहले आप इस तरीके का अपनी लंबाई में नेट का फैब्रिक चुन्नटे डालने के लिए कट कर लें। तो ये देखिए, इस तरीके से मैंने यहाँ पर तीन चार पीसेस इस तरीके से कट कर लिए हैं। अब ये देखिए गाइस, पहले हम अपने फैब्रिक को इस तरीके से आलपिन से सिक्योर कर लेंगे। हमारे एक तो जिस पे हमने पेस्टिंग चिपकाई है वो वाला फैब्रिक है, उसके नीचे हमने एक और फैब्रिक रखा है जो कि फोल्ड करने के बाद में ऊपर की साइड आएगा। तो ये देखिए, इस तरीके से हम सिंपल अब पहले गोल राउंड में पूरे सर्किल में इस तरीके से सिलाई लगाएंगे।
तो ये देखिए कुछ इस तरीके से सिलाई लग जाएगी। अब क्या करेंगे, साइडों से इसकी कटिंग कर देंगे फैब्रिक की, बहुत ही अच्छे से और बहुत ही आसान तरीके से। अब इस तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ बीच सेंटर से इसे कट कर देंगे। कट करने के बाद में ये देखिए हमने इसकी फिनिशिंग कर ली है कमर की भी, और यहाँ से इसको इस तरीके से पलट देंगे तो ये दोनों साइड हमारा अस्तर सेट हो जाएगा और इससे काफ़ी अच्छी फिनिशिंग भी आएगी। अब एक बार यहाँ पर अपने बीच कमर पे सिलाई लगा देते हैं। ये देखिए इस तरीके से हमें सिलाई लगा देनी है बहुत ही आसान तरीके से। मैं आपको ये पूरी ड्रेस बनाना बताऊंगी आज। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने पूरे राउंड में सिलाई लगा दी है। अब यहाँ से धागे कट कर देते हैं। गाइस अगर आप मुझसे कुछ भी परचेज़ करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है श्रेया क्राफ्ट एंड क्रिएशन। ये देखिए हमने लिया है अब नेट का जो फैब्रिक हमने कट किया था साढ़े चार इंच का, तो इस तरीके से हमने लिया है। अब हम यहाँ से साइड से अपनी चुन्नटें डालना स्टार्ट करेंगे। ना ही तो हमें चुन्नटें बहुत बड़ी बड़ी डालनी है, ना ही बहुत छोटी छोटी, मीडियम इस तरीके से हमें घूम भरते जाना है। अगर गाइस आप अच्छे से बनाओगे एकदम सही से तो एक बार में ही आपकी ड्रेस अच्छे से बन जाएगी। जल्दबाजी नहीं करनी है, बिल्कुल आराम आराम से आपको इस तरीके से घूम भरने हैं। वैसे भी ये ड्रेस आपसे पंद्रह बीस मिनट में आराम से बन जाएगी। सिंपल इस तरीके से आप घूमों को सेट करके भरेंगे हम। देखिए दूसरी मैंने पट्टी ली है, इस तरीके से ज्वाइन की और दोनों को इस तरीके से हम मिलाकर घूम भरने स्टार्ट कर दिए। बहुत ही आसान तरीका है, घूम में ऐसा कुछ नहीं है कि आपसे नहीं होगा। ये देखिए बहुत ही आसानी से पूरी चुन्नटें हम इस तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। बहुत ही ईजी है गाइस। मार्केट में ये ड्रेसेस 500 600 इस तरीके की रेंज की मिलती है और घर में अगर आप बनाओगे तो आपको बहुत ही कम खर्च में ये ड्रेस बन जाएगी। तो ये देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पर पूरी चुन्नटें अपनी कंप्लीट कर ली हैं बहुत ही फिनिशिंग के साथ में। तो ये देखिए कितने अच्छे से हमारी चुन्नटें आई हैं। अब क्या करेंगे, सिंपल हाथ से इस तरीके से जिस तरीके से मैं रख रही हूँ, पहले यहाँ पर मशीन को सेट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब यहाँ पर अपनी चुन्नटों को इस तरीके से पकड़ेंगे एक एक करके, जैसे कि मैं यहाँ पर दिखा रही हूँ आपको, सेम इसी तरीके से हाथ से एक फिंगर से सेट करते जाना है, दूसरी से पकड़ते जाना है और फिर सिलाई लगानी है। ये देखिए गाइस इस तरीके से आपको सेट करते जाना है, एक फिंगर से इस तरीके से आपको रखना है, दूसरी से पकड़ना है। तो ये देखिए अब सिंपल हम जितने हमने घूम सेट किए हैं इन पर सिलाई लगा देंगे इस तरीके से। ये देखिए हमने सिलाई लगा दी है। अब क्या करेंगे, पूरे राउंड में इसी तरीके से एक फिंगर्स का आपको सपोर्ट रखना है घूमों को पकड़ने के लिए और एक से पकड़ाना है। देखिए है ना कितना इजी और कितनी फिनिशिंग से हमारे सारे घूम आ रहे हैं। तो गाइस इसी तरीके से सिंपल आपको अब मशीन चलानी है। ये देखिए पूरे राउंड में इसी तरीके से हम अपनी कमर पर घूमों को सेट कर लेंगे।
तो ये देखिए इस तरीके से हमारी कमर पर सारे घूम सेट होकर आ गए हैं। ये देखिए पूरा अच्छे से सेट हो गया है। एक बार चाहे तो आप उल्टा करके इस तरीके से सिलाई लगा लें, जहाँ भी सिलाई रह गई होगी वहाँ पर वो पक्की हो जाएगी और अच्छे से सेट हो जाएगी। तो आपको एक बार इस तरीके से पीछे से भी सिलाई लगा लेनी है गोल राउंड में। ये देखिए अब इस तरीके से जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे आप कैंची से कट कर दें। ये देखिए हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक नहीं रखना है, उससे नेफे में फिनिशिंग नहीं आएगी। तो गाइज़ यहाँ पर आप सारा एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर दें इस तरीके से। ये देखिए कितने अच्छे फिनिशिंग से हमने यहाँ पर सारा एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर दिया है। बिल्कुल इसको इकसार करके अच्छे से फिनिशिंग से कट कर देंगे हम। ये देखिए यहाँ से भी सारा फैब्रिक कट कर देते हैं एक्स्ट्रा, जितना भी हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है। ये देखिए गाइस बहुत ही आसान तरीका है। इधर से भी सारा एक्स्ट्रा फैब्रिक जितना भी हमारा नेट का निकला हुआ है उसको कट कर देते हैं। ये देखिए आप क्या करेंगे, टिश्यू रिबन लेंगे तो अपने सेंटर के इनको लॉक करेंगे। ये देखिए यहाँ से टिश्यू रिबन से आप लॉक कर सकते हैं। अगर आपके पास टिश्यू रिबन नहीं है तो कोई भी आप गोल्डन कलर की पट्टी या फिर गोल्डन कलर के कपड़े से भी यहाँ पर लॉक कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको लॉक कर दिया। तो दूसरी साइड भी इस तरीके से लॉक करेंगे। नेफा लगाने से पहले आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि आपको पहले अपना सेंटर लॉक कर देना है, जिससे कि अच्छे से फिनिशिंग आए, बाद में आपको प्रॉब्लम नहीं फेस करनी पड़ेगी। तो इसलिए पहले ही आपको लॉक कर देना है। ये देखिए हमने इस तरीके से फोल्ड किया, हल्का सा टिश्यू रिबन और इस तरीके से लॉक कर दिया। बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल है। अब अपनी ड्रेस की उल्टी साइड लेंगे, उल्टी साइड से नेफा इस तरीके से लगाना स्टार्ट करेंगे। नेफे के लिए आपको उरेब की पट्टी लेनी है। मैंने यहाँ पर नेट की उरेब की पट्टी कट की है, तो मैंने उसको डबल करके लगाना स्टार्ट किया है। ये देखिए इस तरीके से, क्योंकि नेट का फैब्रिक हल्का होता है तो थोड़ी मजबूती के लिए डबल मैंने उरेब की पट्टी को इस तरीके से फोल्ड करके लगाना स्टार्ट किया है। इस तरीके से आपको सिंपल उरेब की पट्टी से नेफा बनाना है। ये देखिए अब इसको हम गोलाई दे देंगे। इस तरीके से हमने यहाँ पर इसको गोलाई दे दी। अब यहाँ पर एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर देंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करने के बाद में यहाँ पर अच्छे से सिलाई पक्का कर देते हैं पहले। अब ये देखिए बीच में डोरी डालेंगे और सिंपल कपड़े को उठाकर इस तरीके से रखेंगे और सिलाई लगानी स्टार्ट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो इस तरीके से गाइज हम बहुत ही आसान तरीके से नेफा लगा लेंगे। तो ये देखिए हम बस सिंपल अपने पट्टी को इस तरीके से मोड़ेंगे और इस तरीके से नेफा लगा लेंगे। बहुत ही आसान तरीका है गाइस, बस आपको उरेब की पट्टी का ही यूज़ करना है जिससे कि नेफा अच्छे से फिनिशिंग से बनेगा। तो ये देखिए हमारा घेर बन गया है। अब हम सिंपल बनाएंगे अपने कान्हा जी के लिए चोली। तो मैंने सेम वही साढ़े चार इंच चौड़ाई वाला फैब्रिक लिया है, तो मैं उसमें इस तरीके से सिलाई लगाना स्टार्ट करूँगी एक बार फोल्ड करके। तो ये देखिए ये अभी चौड़ा है, तो हम क्या करेंगे गाइस, इसमें एक बार और सिलाई लगा देंगे, यानी कि हमें फोर फोल्ड करना है। ये दो, एक बार फोल्ड किया फिर एक बार और, तो ये चार तय हो जाएंगी, जिससे कि हमारी पट्टी भी मजबूत हो जाएगी और हमारी चोली भी अच्छे से बनेगी। तो ये देखिए एक सिलाई और लगा दी है मैंने इसमें।
पर सिलाई लगाने के बाद में क्या करेंगे, इसको हम टिश्यू रिबन की मदद से लॉक करेंगे। तो ये देखिए टिश्यू रिबन लिया और इस तरीके से इसे लॉक करना स्टार्ट करेंगे। तो हमारी पट्टी भी मजबूत हो जाएगी क्योंकि हमने इसे टू फोल्ड किया है, ये चार तह का कपड़ा हो गया है। तो इस तरीके से नेट के फैब्रिक से भी हम अपने कान्हा जी की चोली बना सकते हैं बहुत अच्छे से। तो ये देखिए आप क्या करेंगे, सिंपल इस तरीके से पट्टी को फोल्ड करेंगे और यहाँ पर अब हम यहाँ इसको सेट करके अच्छे से लगाएंगे सिलाई। ये हमें सिलाई डेढ़ इंच तक लगानी है। ये देखिए इस तरीके से हमने सिलाई लगाई। अब क्या करेंगे गाइस, सिंपल अब यहाँ से इसको कट कर देंगे। हमारी चोली रेडी सी है। सिंपल एक सिलाई यहाँ लगाएंगे और क्या करेंगे, अब हम लेंगे डोरी और डोरी को लगाएंगे बीच में। यहाँ से इसको फिनिशिंग कर देते हैं पहले सिंपल। अब हमें इस तरीके से डोरी लेनी है और यहाँ पर इसको स्टिच कर देंगे डोरी को। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको स्टिच कर दिया। और मैंने यहाँ पर कुछ लिए हैं फूल, तो आप इस तरीके के कोई फूल लगा सकते हैं, आप हाथ से भी बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से डेकोरेट कर ली है। ये सब मैंने हाथ से ही लगाए हैं ताकि ये बाद में प्रॉब्लम ना क्रिएट करें, क्योंकि हम ग्लू गन से या किसी चीज़ से लगाते हैं तो उसमें हटने का भी डर रहता है। अब बनाएंगे हम पगड़ी। तो पगड़ी के लिए सिंपल वही साढ़े इंच चौड़ाई और लंबाई ली है मैंने इसकी चौदह इंच। और इस तरीके से इसको पहले एक फोल्ड करके सिला है, स्टिच किया सिंपल। अब एक फोल्ड और करेंगे इस तरीके से, जैसे कि हमने चोली बनाई थी उसी की तरह हमें पहले एक पट्टी रेडी कर लेनी है। तो ये देखिए इस तरीके से एक सिलाई और लगाएंगे। तो इस तरीके से एक सिलाई और लगाई। अब लेंगे हम टिश्यू रिबन। टिश्यू रिबन को इस तरीके से लॉक कर देंगे पट्टी को। सेम वही मेथड है जैसे कि हमने चोली बनाई थी। गाइज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो और समझ में आ रही हो तो प्लीज़ गाइज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को ज़रूर लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि आपको पोशाक कैसी लगी। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको पगड़ी को अब अपने कान्हा जी के सर से नाप लिया है। इस तरीके से क्रॉस करके हमने रखा है और यहाँ पर इसको स्टिच कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने सिल दिया है। यहाँ से धागे कट कर देते हैं। ये देखिए इस तरीके से कट किया हमने धागा। तो ये देखिए गाइस इस तरीके से हम अब अपनी पगड़ी पहले कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ से एक बार और सिलाई लगा देंगे, इसको अच्छे से पक्का कर देंगे ताकि ये खुले ना। अब हमारी ये दो स्टेप हैं जो एक्स्ट्रा निकली हुई है, इनको हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे पीछे की साइड और अच्छे से सेट करके दोनों को ही पीछे निकालेंगे इस तरीके से और हाथ से अच्छे से सेट कर लेंगे। ये देखिए कोने से कोना मिला लेंगे। अच्छे से सेट करने के बाद में यहाँ पर एक सिलाई लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से पक्का कर दिया। सिंपल एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर देंगे। इस तरीके से हमारी प्लेन पगड़ी तो तैयार है। अब हम इसे डेकोरेट करेंगे। तो मैंने यहाँ पर साढ़े इंच चौड़ाई,
साढ़े चार इंच चौड़ाई वाली पट्टी को डबल फोल्ड करके सिलाई लगाकर इस तरीके से चुन्नट बनानी स्टार्ट करी है। इसकी लंबाई आप नौ दस इंच ले सकते हैं और इस तरीके से चुन्नटें बनाकर एक कलकी तैयार कर लें। ये देखिए इस तरीके से हमने इसको बना लिया है। अब सिंपल इस तरीके से सुई धागे से इसको सिल लेंगे।
ये देखिए गाइस, इस तरीके से सुई धागे से इसको पक्का कर कर एक बार सिल लेंगे, टाका लगा लेंगे और यहाँ से कैंची से धागा काट कर सिंपल यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर देंगे और अपनी पगड़ी में अटैच कर लेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग जहाँ भी आपको अच्छा लगे वहाँ पर इसको अटैच कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से सुई धागे से ही हमने ये पूरी पगड़ी बनाई है। आई होप गाइस आपको ये अच्छी लगी हो। तो ये देखिए मैं आपको इसे डेकोरेट करना भी बताऊंगी, जैसे कि हमने अपनी ड्रेस डेकोरेट की है वैसे ही हम इसे भी डेकोरेट करेंगे। तो अभी तो ये आपको सिंपल लग रही होगी। अब हम इसमें क्या करेंगे, जैसे कि हमने इसमें अपनी ड्रेस में भी फूल लगाया है तो सिंपल इस तरीके से इसमें भी एक फूल लगा देंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर ग्लू ली है और इसको यहाँ पर चिपका दिया है। ये फैब्रिक ग्लू है और इस तरीके से दोनों कलकी के सिरों को यहाँ पर चिपका कर और यहाँ पर अब ये फूल लगा दिया है सिंपल सा, जो कि हमने अपनी ड्रेस में भी लगाया है। ये देखिए इसको अच्छे से सेट कर देंगे। और जो ये हमारे पास स्टोन थे, पैच वर्क था, तो उसको भी मैंने यहाँ पर दो लगा दिया, एक इधर साइड और एक दूसरी साइड। ये देखिए आप इस तरीके से भी लगा सकते हैं, बहुत ही सुंदर लगेगा दोनों ही लग के। तो हम एक साइड इधर लगा देते हैं और ग्लू को थोड़ा सा आप सूखने दें पाँच दस मिनट, फिर लगाएंगे तो ये अच्छे से सेट होकर एकदम जल्दी सूख जाता है। ये देखिए हमने इधर भी लगा दिया और इधर भी इस तरीके से इसको चिपका दिया है। इस तरीके से हमारी पगड़ी भी ब्यूटीफुल सी रेडी है। तो ये देखिए गाइस हमारी पगड़ी और हमारी ब्यूटीफुल सी ड्रेस रेडी है। हमारी चोली और पगड़ी अच्छे से सेट होकर सूख भी गई है, जो कि हमने ग्लू लगाई थी। तो अब क्या करेंगे गाइस, मैं आपको कान्हा जी को पहना कर दिखा देती हूँ। मेरे पास है ये चार नंबर के कान्हा जी, जिन्हें ये मैं पोशाक पहना रही हूँ। इस तरीके से सिंपल से अपने पहले चोली पहनाएंगे कान्हा जी को।
ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर डोरी लगा देंगे अच्छे से सेट करके। कान्हा जी को हमने इस तरीके से अब पोशाक पहनानी है। तो सिंपल अब हमें कुछ नहीं करना है, सेट करके जिधर से भी आप पहनाते हो इस तरीके से मैंने इनको ड्रेस पहना दी, पगड़ी लगा देते हैं। तो ये देखिए ब्यूटीफुल सी ड्रेस हमारी कितनी सुंदर लग रही है कान्हा जी के ऊपर। ये देखिए मैंने इनको माला भी पहना दिया यहाँ पर और यहाँ पर लगा दिया पगड़ी। सिंपल सी माला और पगड़ी में ही कान्हा जी हमारे कितने सुंदर लग रहे हैं। गाइस आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ड्रेस कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए राधे राधे, हरे कृष्णा।